दिल्ली सरकार ने 69,000 करोड का बजट पेश किया है और इस बजट को लेकर पूरी दिल्ली एक नई उमीद के साथ देख रही है एक साल के लिए नहीं पूरे 25 साल का प्लान दिल्ली सरकार सामने रख चुकिया है डिप्टी, सिया, मनिश सोधी हमारे साथ है सर, वित मंत्री भी है, शुचा मंत्री भी है, कल हमने आपका पूरा बजट भाशन सुना 69,000 करोड देशवक्ति, स्कूल, सडकें, सब कुछ आप कवर करने की बात करते है क्या उमीद लेके आप आगे चल रहे हैं समय उमीद यह है कि हम फ्यूचरिस्टिक हैं भविष्य में दिल्ली कैसी होगी, आज से दो साल में दिल्ली की क्या जरूते हैं आज से बीस-पच्चिस साल बाद दिल्ली की क्या जरूते होंगी यह बजट उसको देख के बनाया गया है इसी को एक टाइम लाइन दिया गया है कि आज 75 में साल में आजादी के हम कहां खड़े होना चाहिए जो लोग हमारी आजादी के लिए लड़े थे वो देश को लेके क्या सपना देखते थे उन सपनों में से हम 75 साल में कहां खड़े हैं उन सपनों को लेके और 100 साल में क्या प पिजएपी बाकी दल अपनी देशवक्ति की बात करते हैं 75 साल आजादी को हो गए हैं देशवक्ति में कमी कहा रह गही कि आप देशवक्ति पार्टे करम बच्चों के लिए लेकर आ रहे हैं बकायदा जंडे पूरी दिली में आप 500 जंडे लगाने के बात कर रहे हैं जो जहां आपकी न्यूज दिखाई देती हैं, हम सुबह अख़बार पढ़ें, उसमें इस आदमी ने इतनी रिश्वत ले ली, इसने ऐसा मरडर कर दिया, इसने ऐसा रेप कर दिया, उनकी तहे में जाओ तो पढ़ ही लिखे लोग है जादेतर, जब आदमी पढ़ा लिखा आद कराने का सपना तो इसलिए थोड़ी देखा था कि हम 20 साल अपने बच्चों को पढ़ाएंगे और वो बनके अफसर या नेता बनेंगे और रिश्वत खाय करेंगे, या अपना काम कराने के लिए रिश्वत दिया करेंगे दफ्तरों में जा जाके, अपना काम बारी से पहले अगर पुलिस वाला नहीं पकड़े तो भाग जाए, या आप अपने देश के सिस्टम को फालो नहीं करना चाहते हो, देश्वक्ति में कमी तो है, या फिर में इस बात को ऐसे देखूँ कि आमादी पार्टी कहीं भी जाती है, काम की बात करते हैं, पढ़ाई की बात करते ह हमारा काम हमारी देश्वक्ति है, शिक्षा का काम देश्वक्ति, स्वास्त का काम देश्वक्ति, लोगों की पर केप्टा इंकम बढ़ाने का काम देश्वक्ति, खिलाडियों के लिए अच्छी सुविधाया देने का काम देश्वक्ति, तब ही तो देश्वक्ति आज यही है हम यह कह ऻो कर सिफल जनी सो crypt करते हैं कि हम्याव स्वासति करते यह देशबक्ति इसको पिछले साल गाधार सालों में अवाराइज वह वो बोर्ड को लेके कई सवाल मन में आ रहे हैं कि बोर्ड को खत्म करने की ऐसी क्या जल्दी थी कि आप अपना अलग बोर्ड बनाना चाहते हैं यह हमने बोड़ कोई खत्म नहीं किया है हम दिली का अपना बोड़ बना रहे हैं और इसली बना रहे है प्लैपलकर सिर्धियांग्छ सिर्फ दहीं और आपको सक्तीज में देता ऱुदिद। तो समझ कैसे बनेगी? क्लासरूम में खड़ा होके टीचर के वर वो पढ़ाएगा जो पिछले पांस साल में एक्जाम में पूछा गया था, आप शिक्षा निती में चाहे जो लिख लो, आप लर्निंग आउटकम्स में चाहे जो लिख लो, क्लासरूम में पढ़ाई तो परिक्षा में मुल्यांकन शुरू करे, पहली बात तो वो तीन घंटे की एक परिक्षा ना हो, सतत मुल्यांकन हो, कॉंस्टेंट उसका इवलिशन चलता रहे बच्चे का, नहीं सीखा, नहीं समझ माया, टीचर को पता चल जाए, टीचर नहीं सिरे से समझाए, एक साल बात बच्चा बाहर निकल जाता है, इसको पता चलता है, नहीं आता है, तब तक बच्चे में कमी आ चुकी होती है, अपने अपना दिल्ली का बोर्ड बना रहे हैं, और इसके आगे एक अदम और चले गया है, कि वर्चूल दिल्ली मॉडल स्कूल आप खोलेंगे, जिसमें और यह कि अलसा अबकाई जाता है, षयतल स्कूल और अजन धте, खोलेंगे, आफ दो स्कूल वे गया है, अज्च घू अज़े हैं, देखो out of the box thinking बहुत जरूरी है नए सरे से सोचना बहुत जरूरी है हम यह कह रहे हैं कि हमने स्कूल चला है जो आज का स्कूल का मॉडल है वो यह मॉडल है अच्छे चला है दिली में इसमें कुप काम किया है हमने मैं इसको खारिज नहीं कर रहा हूं इसके अपनी एक महत्ता है पर यह वाला जो स्कूल मॉडल है कि एक बच्चा होगा उसको हमें के स्कूल के प्रांगर मिलाएंगे वहां उसको कुछ किताबें देंगे एक टीचर होंगे उसको पढ़ाय करेंगे 20 साल में उसको भेज़ देंगे जाओ बई अच्छा हो गया उसका मॉडल की सफलता है है और बघभवलता है हमने देखी है वो बच्चा कितना 360 डिग्री सी openness के जाता है उसको भी हमने देखा है वह समाज स्कूल बनाने का मकसद कहीं ने कहीं है कि बच्चा समाज में रहके सीखता रहे और स्कूल से उसको वर्च्योल गाइडलाईन मिलती रहे समाज उसकी प्र और मैं उमीद करता हूं कि इसका दिल्ली के बच्चों को बहुत फयादा मिलेगा देश के बच्चों को भी फैदा मिलेगा वेक्सिनेशन की बात करते हैं क्योंकि पूरे बजट में शिक्षा और हेल्थ दोनों ऐसी चीज़ें थी जो पूरे बजट का अच्छा कासा हिस्सा शिक्षा पर और हेल्थ पर आप लोगों को फ्री लगाएंगे प्राइविट अस्पतालों को इसे बाहर रखा गया है सरकारी अस्पतालों में जो आदमी आके अपना इलाज कराना चाहता है उसको फ्री मिलना चीए जिसको फ्री चाहिए वो सरकारी अस्पताल में आ सकता है जिसको लग रहा है कि मैं 200 रुपे अफोर्ड कर सकता हूँ या मुझे कोई दिक्कत नहीं है वो प्राइवेट सरकारी में बात करते हैं सौ साल आजादी की पूरी हो जाएंगे सिंगापूर के व्यक्ति के जो प्रतिस साल आये है उसके बरावर आप दिल्ली के व्यक्ति के आये करना चाहते हैं यह विजन मन में कहां से आये क्योंकि 25 साल काफी लंबा समय होता है कौन सी महमारी कावाज आती है कुछ भी हो जाता है ऐसा विजन आप लोग आगे लेके चल क्या है या वहां कि स्थिक क्या है उसक्रम में हमने देखा कि हमारी परकेप्टा इंकम दिल्ली की परकेप्टा इंकम पुरादेश की परकेप्टा सी तो तीन गुना ज़ Census से तो तीन गुनआ ज्दा है लेकिन अब एश तो आज लगवग लगवग 11 गुना का अंतर है हमने पिछला ग्रोथ देखा उनका हमने लगा 25 साल बाद जितनी सिंगापुर के परकेप्टा इंकम होगी उतनी परकेप्टा इंकम में हमारे इहां 16 गुना का अंतर होगा तो आज देश की लीडर्शिप को दिल्ली की लीडर्शिप को यह सोचने की जरूत है कि हमारे लोगों की परकेप्टा इंकम कैसे आगे बढ़ेगी उसके लिए वो नीतियां वो इंफायस्ट्रक्चर वो वातावरन वो ट्रेनिंग्स उस तरह का मार्केट हम खड़ा करेंगे अगर हम उस दूर का सपना नहीं देखेंगे तो उलज के रह जाएंगे पॉलिटिकल क्वेशन तो नहीं है लेकिन क्योंकि उत्राखंड में आप लोग यह क्या चोके हैं कि हम चुनाव लड़ेंगे और पॉलिटिकल हो जाता है क्योंकि आप यहां बज़ट पेश कर रहे हैं कैसे दिखते हैं पूरी जो चीज़ा हमाँ पर हो रही हैं आप लोग चुनाव लड़ने जाएंगे कोई भी सरकार को छोड़के पूरा पना पाक साल कारी काल पूरा नहीं कर पाई है उत्राखंड के लोग कॉंग्रेश से दुखी थे उन्होंने बी जैपी पे भरुसा किया था चार साल पहले लेकिन चार साल में भारती जन्ता पार्टी ने कुछ नहीं किया वहाँ पे और लोगों को धोका दिया आज उत्राखंड में भारती जन्ता पार्टी को मुखे मंतरी बदले ना बदले पर माफी मागनी चाहिए वहां के लोगों से कि भाई हमने आपके साथ धोका किया और अब उत्राखंड की राजनीती में बने रहने का भारती जंता प्राटरी को कोई हक नहीं है जब चार साल आप छीन चुके तो आप इस्तीफा दे देजी खतम करिये हैं यहां से आप जंता साल में जो कुछ दिल्ली में हुआ है उसको बदलने की जियर होता है ऐसा मानना है मनिशेत उदिया का और आने वाले समय में इस सडकें सडकों पर यह चीज़ें देखने को मिलेंगी यह सब उन्होंने हमें बताया कैमरा परसंट सुनिल के साथ माना व्यादब टीवी नाइ भारत वर्श पर